Hello बच्चो, लेट सेट ग्वेस्टिन। ग्वेस्टिन सेज्ट वन प्रिति पेर कैक्टर्स वस इंट्रोड इंट्रेलिया इन अर्ली 1920s, इट कॉस्ट हवोग अद एकोसिस्टम इंस्टाबिलिटी बाइचीविंग वेरी हाई पॉपुलेशन देंसीटिस। एक्स्टेन दे रीजन फॉर इस रापिड स्प्रेड इन्टु मिलियंस ओफ हेक्टर्स ओफ रेंज लाग्ड तो इस प्वेस्टिन को आंसर करने के लिए हम लोग यूज करेंगे की कॉंसेप्ट ओफ पॉपुलेशन इंटराक्शन तो एक पर्टिक्यूलर कम्यूनिटी में देर आर डिफरेंट ताइप्स ओफ प्लांट्स अनिमल्स और माइक्र ओर्गानिसम जो एक साथ इन्हाबिट करते हैं और ये कभी आईसोलेशन में नहीं रह सकती दे नीट तो विद इच आदर और स्पीसीज के बीच इसी इंटराक्शन को कहा जाता है इंटर स्पेसिफिक इंटराक्शन अब ये इंटराक्शन बेनिफिशियल हो सकते हैं यानि कि इट इस यूस्फुल फॉर आइदर वान और बोथ अफ़ पार्टनर हाम्फुल हो सकते हैं यानि कि आइदर वान और बोथ अफ़ पार्टनर्स अर गेटिंग हाम्ट बाई इस इंटराक्शन या नूट्रल भी हो सकता है यानि कि नाहीं कोई बेनिफिट आ रहा है नाहीं कोई हार्म हो रहा है तो प्रिटेशन एक्जाम्पल है ओफ वान सच पॉपिलेशन इंटराक्शन इसमें क्या होता है वान इंटराक्टिंग पार्टनर इस बेनिफिटेड और इस हाम्ट तो अगर हम कंसिडर करें और टाइगर फीडिंग और तो टाइगर इस प्रोसेस में बेनिफिटेड होता है बिकाज इस गेटिंग इस फूट पर डियर इन दा प्रोसेस इस हाम क्यूंकि इस गेटिंग किल्ट तो अभे आप पूच सकते हो कि वाट इस दा अड्वांटेज अफ दिस एकोलोजिकल इंटराक्शन तो प्रिडेश वन ट्रोफिक लेवल से दूसरे ट्रोफिक लेवल तक दी ट्रांस्वर ओफ और अर्गानिक मैटर और बायोमास तो इफ यू कंसिडर दी डियर फीडिंग ओन दी ग्रास तो ये भी एक प्रेडेटरी इंटराक्शन है और इन दो प्रोसेस प्रेडूसर से प्राइमरी कंस्यूमर तक एनर्जी ट्रांस्फर हो रहा है और सेकंड मेजर अड्वांटेज है इफ हैल्स तो कीप दी पॉपुलेशन ओफ प्रेड अंडर कंट्रोल तो ऐसा ये एक सिनारियो डेवलाक किया था वेन दी प्रिटली पेर कैक्टस वस इंट्रोट इन अस्ट्रेलिया तो ये कैक्टस नौन नेटिव और एलियन स्पीशी स्था इन दी अस्ट्रेलियन मेनलाड और इसे वजए से इट है नो कोर्रेस्पंडी प्रेड़र तो since प्रेडर नहीं था इस बॉपुलेशन अच्टस प्रोलिफरेट अनकॉन्ट्रोल एलि इन अस्ट्रेलियन मेनलाड So, the population went out of control, जो के वा के native जो plant species थे, उनको negatively impact करने लगा. The population of this cactus plant could only be controlled, जब उसके corresponding predator, यानि की the cactus feeding moth को उस ecosystem में introduce किया गया. And this is an example of biological pest control, तो अगर हम biological control को भी देखे, it also depends on prey-predator interaction, तो एक proper predator नहीं होने के वजय से, the population of the invasive species यानि की cactus uncontrollably increase होने लगा in the Australian mainland, जो के वा के natural ecosystem को hamper करने लगा. So, hope you understood it well, best of luck.